bank account के सेगमेंट में। जी हाँ, Bharat Love Info आपका स्वागत करता है और इस बार कुछ रोचक जानकारियां लेकर आए हैं आपके लिए। NEFT RTGS में किस तरीके से करते हैं, देखिए दोस्तों बहुत सारी जानकारी आपको मिल जाएंगी इसमें। वीडियो को अंत तक जरूर देखिए क्योंकि NEFT RTGS अब पोस्ट ऑफिस के अकाउंट्स में, सेविंग अकाउंट, PPF अकाउंट्स और सुकन्या अकाउंट में किस तरीके से करेंगे ये सब हम जानेंगे अपने इस वीडियो में। तो दोस्तों ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं और सीधे चलते हैं किन किन महत्वपूर्ण बातों का हमें ध्यान रखना है, उन बातों की तरफ हम बढ़ रहे हैं दोस्तों। तो वो बातें क्या हैं, तो सबसे पहला पॉइंट है उसमें PPF और Sukanya account should not have default, यानी कि उस अकाउंट में डिफ़ॉल्ट नहीं होना चाहिए। डिफ़ॉल्ट अगर होता है तो आप उस अकाउंट में Online transfer नहीं कर पाएंगे। जब आप Online transfer करने के लिए जाएंगे दोस्तों, एक चीज़ ध्यान रखिए, अगर आपने पिछले बार का जो पैसा है वो जमा नहीं करा रखा तो आप ऑनलाइन नहीं कर पाएंगे। उसके लिए क्या करना चाहिए, उसके लिए आपको पोस्ट ऑफिस में जाना चाहिए। पोस्ट ऑफिस विजिट करेंगे आप और पोस्ट ऑफिस विजिट करके जो भी आपका बकाया पिछला है उसको जमा कर देंगे, फिर आप ऑनलाइन की सुविधा उठा सकते हैं दोस्तों। तो ये बात गांठ बांध लीजिए दोस्तों कि डिफ़ॉल्ट करते हुए आप कभी भी पेमेंट नहीं कर सकते। दूसरा जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि PPF मैच्योर अगर हो जाता है तो, और अगर आप पेमेंट करना की कोशिश करेंगे थ्रू मोबाइल ऐप और इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू, आप नहीं कर पाएंगे। You have to stop, आपको पोस्ट ऑफिस जाना है, एक्सटेंशन का फॉर्म भरना है, एक्सटेंड करेंगे आप PPF को, उसके बाद आप जो है जमा कर सकते हैं। और एक इम्पॉर्टेंट बात दोस्तों इसमें यह है कि ये जो एक्सटेंशन है वो within one year of PPF maturity हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, कई लोग जानकारी ना होने की वजह से ये चीज़ का फ़ायदा नहीं उठा पाते। उन्हें लगता है भाई अब तो चार महीने पाँच महीने ऊपर हो गए हैं, अब हम कैसे करेंगे PPF को एक्सटेंड और उसके बाद उसमें जमा। अब देखिए फंड ट्रांसफ़र जो है वो मल्टीपल ऑफ रुपीज़ फिफ्टी होना चाहिए। पचास रुपये से मल्टीपल में आप इसमें फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सटीक सीधी बात, ये आपको क्लियर रखनी है। अगली बात जो है दोस्तों वो ये है कि डेढ़ लाख रुपए तक आप इस स्कीम में या किसी भी जो भी ऑप्शन है PPF, saving and Sukanya in one financial year. Financial year क्या होता है दोस्तों मैं नहीं बताऊंगा, आपको पता होना चाहिए, चलिए बता देता हूँ। फाइनेंशियल ईयर का मतलब अप्रैल से लेके मार्च तक का जो पीरियड होता है उसे फाइनेंशियल ईयर कहते हैं। उसमें डेढ़ लाख तक आप इसमें जमा कर सकते हैं दोस्तों। और अगर NEFT RTGS की जो आपके स्क्रीन पे आ रही है, अगर टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से किसी वजह से पैसा नहीं क्रेडिट होता है, प्रॉब्लम आती है, तो देखिए इस तरीके में रिवर्सल जो है one day, one working day के अंदर हो जाएगा, तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। और आगे महत्वपूर्ण चीजें देखते हैं कि भाई इसका प्रोसेस क्या है। अब हम फुल प्रोसेस सीखेंगे बॉस, और ये प्रोसेस बिल्कुल ध्यान से आपको देखना है। अब वीडियो अच्छी लगे तो आप शेयर करें, सभी को बताएं।
और देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले आप अपने जो इंटरनेट बैंकिंग है उसमें आप लॉगिन करिए। किसी भी बैंक का हो सकता है, उसके इंटरनेट बैंकिंग में गए, आपने लॉगिन किया। लॉगिन करने के बाद आप उसमें पेमेंट ट्रांसफ़र ऑप्शन पे गए। पेमेंट ट्रांसफ़र ऑप्शन होने के बाद क्विक ट्रांसफ़र को आपने सेलेक्ट किया। क्विक ट्रांसफ़र सेलेक्ट करते ही जो है ऑप्शन हमारा आएगा कि भाई बिना बेनिफिशरी का, विदाउट बेनिफिशरी का नाम, क्योंकि बेनिफिशरी ऐड करने में हमारा काफ़ी समय जाता है, तो हम बिना बेनिफिशरी ऐड किए भी अब जमा कर सकते हैं। तो सीधा हमने बिना बेनिफिशरी ऐड किया हुआ ऑप्शन सेलेक्ट किया। उसके बाद हमने बेनिफिशरी का नाम डाला। नाम डालते ही अब हमने फटाफट अपना जो अकाउंट नंबर है सुकन्या का, सेविंग का या PPF का, वो हमने डाला। और अकाउंट नंबर सिर्फ एक बार नहीं होता, देखिए दोबारा से होता है, उसमें लिख रखा है, आप ध्यान से देखिए, री एंटर द सेम, दोनों चीज़ सेम, दो बार हम अकाउंट नंबर डालते हैं। अकाउंट नंबर डालने के बाद आप सीधा क्या करेंगे, इंटर, इंटर बैंक ट्रांसफ़र का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। इंटर बैंक ट्रांसफ़र का ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद IFSC code जो है, जो कि कॉमन IFSC code है, वो आप डाल देंगे दोस्तों, जो कि है I P O S four time zero D O P. ठीक है दोस्तों, ये डालने के बाद अब आप जो है आगे का प्रोसेस जो है वो ये है कि ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे NEFT का। NEFT का ऑप्शन जैसे ही आपने सेलेक्ट किया, अब देखिए आप नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है आपके पास पैसे भरने का, तो इसमें आप पैसा भर दीजिए। पैसा जैसे ही आप भरेंगे उसके बाद आपके सामने स्क्रीन खुलेगी कि भाई क्या करना चाहते हो आप, जमा करना चाहते हो, इन्वेस्ट करना चाहते हो, क्या करना चाहते हो। तो भाई हम तो जमा करना चाहते हैं, फिलहाल हम ये सिलेक्ट करेंगे क्योंकि हम N E F T R T G S कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, और उसके बाद हम एक्सेप्ट टर्म्स एंड कंडीशंस करके क्लिक करेंगे सबमिट पे। देखिए सबमिट करते ही वो कहेगा कि जी आप कंफर्म करिए, हम करेंगे उसको कंफर्म, और कंफर्म, कंफर्म करते ही हमारे पास OTP आएगा। अब वो OTP किसी के साथ शेयर नहीं करने का, ना किसी को बताने का। देखिए दोस्तों, मैं एक बात खास बता देता हूँ कि ऑनलाइन के टर्मिनोलॉजी में कोई भी फ़ोन करके आपको कुछ भी कहता है कि भैया ये हमें बता दो, ये हमें जानकारी दे दो, आपका अकाउंट रोक देंगे, आपका अकाउंट में ये प्रॉब्लम होगी, आप फ़ोन नंबर पे ये सब डिटेल दो, बिल्कुल नहीं देना। ये गार्ड बांध लीजिए दोस्तों। और फिलहाल हम बढ़ते हैं, OTP आया, आपने OTP डाला, कंफर्म किया, और देखिए उसके बाद आप प्रिंट करना चाहे तो उसको प्रिंट करके अपने मोबाइल में रख सकते हैं या आगे प्रिंटर पे प्रिंट ले सकते हैं, प्रिंट करके ड्राफ्ट में सेव कर सकते हैं। और यह लॉग आउट करते ही आपके ट्रांजैक्शन का जो मैसेज है वो आपके एसएमएस आ जाएगा। तो ये फुल टू प्रोसेस है दोस्तों। इसके बाद जो है एक जो इम्पोर्टेंट बात है वो नोट है, वो ये है कि दोस्तों अपने जो सेविंग का अकाउंट है और PPF का है या सुकन्या का है, उसमें कस्टमर आईडी होती है दोस्तों। कस्टमर आईडी में आपको mobile number, mother maiden name and email ID, ये तीनों चीज़ें अपडेट रखनी है ताकि आपको भविष्य में आने वाली किसी भी समस्या का समाधान आसानी से मिल जाए। थैंक्स, और सबके साथ ये शेयर करें। जय हिंद।